हम सब लोग बखुबी ये बात समझते हैं कि अकाउंट से एक प्रेक्टिकल सब्जेक्ट है और प्रेक्टिकल सब्जेक्ट होने के कारण इस सब्जेक्ट के अंदर अगर हम थोड़ा सा ध्यान पुर्वक पेपर को अटेम्ट करें तो हम डेफिनेटल जो है बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आ सकते हैं 80-85 तक पहुंचना कोई मुश्किल इसमें नहीं है प्रोवाइडिड हम थोड़ा सा ध्यान से जो है केरफुल रहकर चीजों को प्लैन करें उसकी बात ही यहाँ पर इस वीडियो के अंदर करने वाले है कि क्या क्या इसी चीज़े हमें करने पड़ेंगी सबसे पहरे जब हम एक्जाम के अंदर जाते हैं 15 मिनट का जो अपने को रीडिंग टाइम मिलता है हमें उस समय का बहुत ही केरफुल तरीके से जो है परियोग करना है उपयोग करना है हमें उस 15 मिनट के अंदर पूरा कोशन पेपर पढ़ना है जितनी बार हो सके उतनी बार अगर बायचनस अपने को पहले नंबर याद है तो बहुत इच्छी बात है सोने पे सुहा अगा हो गया उस 15 मिनट के अंदर ये डिसाइड होना चाहिए क्योंकि अपने को कौन सा परिटिक्लर कोशन छोड़ना है क्योंकि एग्जाम के अंदर एक कोशन की चोईस आने वाली है कौन सा छोड़ना और बाकी सारे अपने वो करने है जो करने है उसमें भी कौन सा पहले करना है कौन सा बाद में करना है ये भी डिसाइड करना है क्योंकि अगर 5 question अपन कर रहे हैं सिर्फ यह matter नहीं करता कि हाँ वो 5 कर रहे हैं उनका serial order क्या रहने वाले वो भी अपने को ध्यानपरोग plan करना होगा क्योंकि exam में जितना अच्छे question से आप स्टार्ट करेंगे मतलब जो अच्छे से आपको आता होगा जिसका answer 100% best तरीके से आता होगा आपको भी करके अच्छा लगेगा confidence boost up होगा और वही answer sheet जब examiner के पास जाएगी check होने के लिए तो वहां पर भी starting में जब टिक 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 लगने start होंगे तो teacher के अंदर भी positivity आती है paper check करते हुए उसके बाद जब हम अपना question paper attempt कर रहे हैं बहुत ब jack में तो मेरे को best लाने थे अरे भाई पहला ही तो paper है बाकी तीन भी तो पड़े हैं हम कोशिश यही करेंगे कि हमारे best marks लेकिन अगर लगता है कि कोई question नहीं आता तो tension नहीं एक question नहीं आता अरे एक तो आना ही नहीं चाहिए ने एक तो वैसी छोड़ना था दो नहीं आते आप 82 में से 82 लेकर आ सकते हैं ऐसा हमारे सत हुआ हुआ है इसलिए बोल रहा हूँ ऐसा कोई अचंबित बात नहीं है impossible नहीं है बात ये ध्यान में रखने कि जब भी हमने अपना question paper attempt करना है हमें सही तरीके से proper answer number लिखते हुए question के अंदर जो जो formats पूछे हैं उसी format के तहत हमने अपने answer को बनाना है कई बार हमें answer करने की जल्दी होती है हम question को ठंक से पढ़ते नहीं है और irrelevant चीज़े solution में करते रहते हैं which is not required तो हमें जब भी उत्तर करना है सबसे पहले question को पढ़ना है एक से जादा बार पढ़ना पढ़ना नहीं है कि यार मेरे को एक बार में question स समझ में आ जाए उसी के बाद उत्तर करना start करेंगे calculator का ध्यान रखने जब calculator पर calculations करेंगे बहुत साथ तेजी से नहीं कर देनी क्योंकि वहाँ पर डर का महुल ऐसा होता है जल्दी का महुल ऐसा होता है कई बार हम फटाफट से करते हैं और कई बार हमें लगते है कि यार श होनी चाहिए हर question में जो working notes बनने हैं उस working note को बनाने और working note का मतलब rough note नहीं होता working note भी सही काईदे से होने चाहिए 1,2,3 proper numbering लगा कर इनके tagging होनी चाहिए माल लो आपने question के उत्तर में 4 working note बनाए आपका main answer 2 page का है और अगले 2 page पर working note है जिसमें 4 working note है 1,2,3,4 तो जो main answer है उसमें से working note 1 किस चीज़ का 2 किसका 3 किसका 4 किसका इसकी tagging माल लो आपने question में pndl बनाया एक लिखेंपल लिखें 2 depreciation तो depreciation का working note number 3 है माल लो तो depreciation के bracket में आना चाहिए WN3 ऐसा आपने को लिखना so that teacher के लिए easy रहे जब वो आपका answer sheet चेक करेगा कई बार ऐसा होता कि question के अ अपना attempt करने के बाद लेकिन हो सकता है assumption इतनी strong है कि उसके बेसे पूरा question depend करता है तो हमने ऐसे assumption को starting में ही लिख देना जहां तक accounting standard का question attempt करने की बात आती है जो भी अपना as का answer start करेंगे उसमें as का number और उस as का नाम लिखे बिना शुरू करना ही नहीं है इस चीज़ को गां जगां पर करना है और उनकी hierarchy मत हिलाना अगर चार पार्टे ABCD लिसे first question है accounting standard का चार पार्टे ABCD तो भाई ABCD ही होना चाहिए B, D, A, C, B, C, D, A ये नहीं चलेगा ABCD इस प्रकार से करना चाहिए अगर कोई पार्ट नहीं आता फिलाल के लिए जगां छोड़ जाओ बाद में बच्चे कहते हैं अगर बाद में हमें नायाद आया तो क्या तो क्या कुछ नहीं बटा कुछ नहीं ऐसे नहीं सोचना कि अगर बाद में नायाद तो ठीक है भाई नहीं लिखा ना क्या हो गया कोई कतल थोड़ी कर दिया कोई जुल्म थोड़ी कर दिया गुना थोड़ी है तो हमें बहुत ही careful तरीके से उस तीन घंटे को अपने utilize करना है याद रखनी ये बात जिंदगी के ये तीन घंटे हमसे कोई नहीं ले सकता और यही तीन घंटे हैं जो decide करेंगे कि क्या आने वाले कलमे मैं chartered accountant बनूगा या नहीं बनूगा उस तीन घंटे के अंदर समय बिल्कुल भी waste नहीं करना मैं go to toilet मैं go to drink water रहे भाई तीन घंटे के अंदर इन चीज़ों का समय नहीं है तो अपना paper करने पे focus कर exam में जाने से पहले light food खा कर जाना है ऐसने प्रॉंट है छोले बटूरे वगरा खालिये ना अपने आपको तरो ताजा रखना है physically भी और mentally भी और पूरी तरह से positive mindset के साथ exam hall के अंदर enter होना है और अगर कोई लगे कि भाई demotivate करने की कोशिश कर रहा है उनको कहना भाई जै माता दी जै श्री राम तू मुझसे दूरो जो और बागी माता रानी की blessings आप क्या थमेशा रहेंगी जो मैंने tips बताई है इन tips का definitely आप use करेंगे तो बहुत अच्छे माख साब के आएंगे बाबाई and all the very best ones again